Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कुछ questions के बारे में और ये questions आपके जम्मू एंड कश्मीर का जो प्रीवियस ईयर पेपर हुआ था साइंटिफिक ऑफिसर ballistics का, उसके questions हैं। इसके ऑलरेडी 40 questions को हम डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट 10 questions को आज के इस video में हम कवर करेंगे। तो आपके सामने पहला क्वेश्चन है जो कि आपका क्वेश्चन नंबर 4, यहाँ पर पूछा गया है the dermal nitrate test for GSR is used for detection of. तो जो डर्मल नाइट्रेट टेस्ट होता है जीएसआर यानी कि गन शॉट रेसिड्यूज के लिए, जीएसआर की फुल फॉर्म होती है गन शॉट रेसिड्यू, ठीक है। तो जीएसआर के लिए जो हम डर्मल नाइट्रेट टेस्ट को यूज़ करते हैं वो हम किस चीज़ के डिटेक्शन के लिए हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आपको इसके नाम से भी समझ में आना चाहिए डर्मल नाइट्रेट टेस्ट, तो यहाँ पर जीएसआर में जो नाइट्रेट प्रेजेंस होता है, नाइट्रेट के जो पार्टिकल्स अवेलेबल होते हैं उसके डिटेक्शन के लिए हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो डर्मल नाइट्रेट टेस्ट होता है स्पेसिफिकली डिटेक्ट करता है नाइट्रेट कंपाउंड की प्रेजेंस को ऑन द स्किन और क्लॉथ्स, जहाँ पर भी आपकी, अ, जीएसआर पार्टिकल्स के अवेलेबल होने का सस्पेक्शन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डर्मल नाइट्रेट टेस्ट डिटेक्ट क्या करता है, तो ये आपका जीएसआर को डिटेक्ट करता है, ठीक है। अब यहाँ पर बेसिकली सिमिलर questions आपको लग रहे होंगे, बट आपके क्वेश्चन पेपर जो था उसमें सेम इसी तरह से questions आए हुए थे। एक टॉपिक पर काफ़ी सारे रिपीटेड questions थे और ये जो जीएसआर और नाइट्रेट वाले, अ, टॉपिक है इस पर एक ही तरह के कई सारे questions आपको रिपीटेडली देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अ, यहाँ पर पूछा गया है which element around gun shot hole is tested by dithioxamide test. तो यहाँ पर कौन सा एलिमेंट होता है जो कि आपका डाईथायोक्सामाइड टेस्ट के थ्रू हम इसको, अ, फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कॉपर जो रहता है उसको हम, अ, डाईथायोमाइड, अ, थायोऑक्सामाइड टेस्ट की, अ, हेल्प से फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो डाईथायोऑक्सामाइड टेस्ट है इसका यूज़ हम क्या करते हैं, तो इसका यूज़ होता है detection of copper in GSR. GSR के अंदर जो कॉपर के पार्टिकल्स अवेलेबल होते हैं उनको डिटेक्ट करने के लिए हम इस टेस्ट को यूज़ करते हैं। Dithioxamide test is used for detection of copper presence in the GSR. तो ये टेस्ट का नाम आपको याद रखना काफ़ी important है, इसको थोड़ा सा आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन है यहाँ पर blackening around gun shot holes in clothes means. तो जो ब्लैकनिंग होती है गन शॉट होल्स के आसपास क्लॉथ्स में, वो आपका क्या होता है, डिपॉजिट होता है स्मोक का, डिपॉजिट होता है लेड वेपर्स का, डिपॉजिट होता है ब्लैक पाउडर्स का, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो जो ब्लैकनिंग होती है वो इन सभी का डिपोजिशन होता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, all of the above. तो यहाँ पर बताया गया है when a fire arm discharge होता है तो जो कंबशन होता है गन पाउडर का वो जनरेट करता है स्मोक को, जिसमें कि आपके पर्टिकुलर मैटर्स होते हैं, जीएसआर पार्टिकल्स होते हैं, जिसमें आपका lead vapour, black powder, burn, semi burnt, unburnt particles, surface, surrounding surfaces पे जितना भी डिपॉजिट होता है वो सारा कुछ आपका ब्लैकनिंग में कंसीडर करा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है न्यूट्रॉन एक्टिवेशन एनालिसिस डिटेक्ट करता है presence of which of the following. तो न्यूट्रॉन एक्टिवेशन एनालिसिस की हेल्प से हम क्या फाइंड आउट करते हैं, तो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा आपका एंटीमनी एंड बेरियम। जो एंटीमनी एंड बेरियम है इसका डिटेक्शन के लिए हम न्यूट्रॉन एक्टिवेशन एनालिसिस का यूज़ करते हैं। ये बेसिकली हम जीएसआर पार्टिकल्स की ही बात कर रहे हैं, ठीक है। अब जो न्यूट्रॉन एक्टिवेशन एनालिसिस है ये एक तरह की टेक्निक है जिसका यूज़ हम एलिमेंटल एनालिसिस के तौर पर करते हैं, यानी कि एलिमेंट्स की डिटेक्शन के लिए हम न्यूट्रॉन एक्टिवेशन एनालिसिस को यूज़ करते हैं। जब भी कोई भी सैंपल इरिटेट होता है, यानी कि न्यूट्रॉन्स के आ, सामने उसको लाया जाता है, तो काफ़ी सारे एलिमेंट्स होते हैं जो कि एक्टिवेट हो जाते हैं और कुछ गामा रेज को एमिट करते हैं, जिसकी वजह से मतलब जो गामा रेज निकलती हैं तो उन गामा रेज के डिटेक्शन से ही हम ये चीज़ फाइंड आउट करने के लिए कर पाते हैं बेसिकली कि कौन सा पर्टिकुलर एलिमेंट यहाँ पर, कौन सा स्पेसिफिक एलिमेंट सैंपल में अवेलेबल है। तो यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं जीएसआर एनालिसिस की, तो जीएसआर में आपका एंटीमनी एंड बेरियम अवेलेबल होता है। तो जब भी हम जीएसआर में न्यूट्रॉन एक्टिवेशन एनालिसिस लगाते हैं तो वहाँ पर हमको इसके दो जीएसआर के दो आ, कह सकते हैं कि एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं प्राइमर रेसिड्यूज के, जो कि होते हैं एंटीमनी एंड बेरियम, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन, और यहाँ पर बोला गया है मॉडर्न एम्यूनिशन कंसिस्ट ऑफ। तो जो मॉडर्न एम्यूनिशन होता है उसमें क्या होता है, उसमें एम्यूनिशन में बुलेट भी होती है, प्रोपेलेंट भी होता है, प्राइमर भी होता है। तो ऑल ऑफ द अबव जो एम्यूनिशन होता है उसमें ये तीनों के तीनों अवेलेबल होते हैं। बुलेट क्या होता है, बुलेट आपका एक तरह का कह सकते हैं एक ऐसा पर्टिकुलेट मैटर है जो कि आपका प्रोजेक्टाइल होता है अपने टारगेट तक पहुंचने के लिए। अगर कोई भी फायरिंग करी जाती है तो जो बुलेट है, जो प्रोजेक्टाइल है, वही एक ऐसा पार्टिकल होता है जो कि आपके फायर आर्म से निकलकर टारगेट तक पहुंचता है, ठीक है। और ये बेसिकली ज़्यादातर आपका लेड का बना हुआ होता है एंड इस पर कई बार आ, कुछ एल्यूमिनियम की जैकेट या लेड की जैकेट, इस तरह से कुछ अलग-अलग जैकेट्स भी अवेलेबल होती हैं। वो डिपेंड करता है टाइप ऑफ प्रोजेक्टाइल किस तरह का है। नेक्स्ट अगर हम बात करें प्रोपेलेंट की, तो प्रोपेलेंट को हम गन पाउडर भी कहते हैं और ये एक तरह का केमिकल सब्सटेंस होता है जो कि जब फायरिंग होती है, मतलब जब फायरिंग करी जाती है तो उस टाइम पर यही प्रोपेलेंट पार्टिकल्स होते हैं जो कि बर्निंग होती है जिनमें, और इसकी वजह से फायर आर्म के अंदर प्रेशर क्रिएट होता है, जिसकी वजह से जो बुलेट है, जो प्रोजेक्टाइल है, वो अपने टारगेट तक रीच कर पाती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें प्राइमर की, तो प्राइमर जो होते हैं यही बेसिकली इनिशिएशन होता है, इनिशिएशन पॉइंट होता है जहाँ से आपकी फायरिंग का फिनोमेना स्टार्ट होता है। यानी कि जब भी फायरिंग करी जाती है तो जो फायर आर्म के अंदर एक पार्ट होता है हैमर, तो वो जो हैमर जो होता है प्राइमर कप पर हिट करता है, तो प्राइमर कप के अंदर होता है प्राइमर, तो जब वो हिट करेगा तो वहीं से इग्निशन स्टार्ट होता है, वहीं से इनिशिएशन होता है और उसी इग्निशन की वजह से आपका प्रोपेलेंट में बर्निंग होती है एंड देन फर्दर फिनोमेना होता है। तो जो प्राइमर है ये आपका स्मॉल एक्सप्लोसिव चार्ज होता है जो कि कार्ट्रिज के बेस पर अवेलेबल होता है, और वही चीज़ जब फायरिंग पिन इस पर स्ट्रक करती है तो प्राइमर इग्नाइट करता है जो कि इनिशिएट करता है combustion of propellants and firing of the bullet. ठीक है, अब यहाँ पर अगर आपको इसकी फायरिंग की पूरी डिटेल में जानना है, फायरिंग किस तरह से होती है, क्या इसका प्रोसेस होता है, क्या क्या इसके इंटरनल ballistics है, बेसिकली क्या एक्सटर्नल है, तो ये सारा ऑलरेडी forensic ballistics की सेपरेट प्लेलिस्ट अवेलेबल है, वहाँ पर बहुत डिटेल में हमने हर एक चीज़ को कवर किया हुआ था, तो वहाँ से जाकर आप इसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, the propulsive force given to a projectile most often comes from. तो जो आपका प्रोपल्सिव फोर्स होता है यानी कि प्रोजेक्टाइल अगर अपने मतलब फायर आर्म को छोड़कर टारगेट तक पहुंच रहा है तो उस पर जो मेजर फोर्स लगता है वो किस वजह से होता है? Rapid combustion of gun powder, presence of magazine, weight of the bullet and recoil velocity. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा rapid combustion of bullet, sorry rapid combustion of gun powder. तो जितना ज़्यादा कंबशन और जितनी तेज़ी से कंबशन होगा गन पाउडर का, उतनी तेज़ी से जो बुलेट है, जो प्रोजेक्टाइल है, अपने टारगेट तक पहुंच पाएगी। ठीक है, वही मेन इसका फोर्स जो लगता है, जो प्रोपल्सिव फोर्स होता है, वो बेसिकली रैपिड कंबशन ही होता है गन पाउडर का। अब इन मॉडर्न फायर आर्म्स जो प्रोपल्सिव फोर्स होता है जनरेट होता है by rapid combustion of gun powder और प्रोपेलेंट जो कि कार्ट्रिज केस के अंदर अवेलेबल होता है। जब भी फायर आर्म फायर करी जाती है और जो प्राइमर होता है वो इग्नाइट करता है गन पाउडर को, क्रिएट करता है रैपिड एक्सपेंशन ऑफ गैसेस, जिसकी वजह से प्रेशर क्रिएट होता है बुलेट के पीछे और आपके कार्ट्रिज केस के अंदर। और यही जो प्रेशर क्रिएट होता है, यही प्रेशर बुलेट को अपने टारगेट तक हाई वेलोसिटी से पहुंचने पर हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, imprint on base of cartridge is known as.
कार्ट्रिज के बेस पर जो इम्प्रिंट होता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम बोलते हैं हेड स्टैम्प, ठीक है। जो हेड स्टैम्प होता है वो आपके कार्ट्रिज केस के बेस पर जो भी इम्प्रेशन होता है उसको बोलते हैं। रिम क्या होता है? रिम आपके कार्ट्रिज केस का पार्ट होता है जहाँ पर आपके अ, जो बेस होता है कार्ट्रिज केस का उसमें, जैसे कि ये आपकी कार्ट्रिज है कुछ इस तरह से और ये आपकी बुलेट लगी हुई है, अंदर सब कुछ जो कुछ प्रोपेलेंट है, प्राइमर है, वो सब कुछ इसके अंदर है, ठीक है। अब ये जो बेस वाला पार्ट होता है यानी कि ये वाला पार्ट, ये अगर बिल्कुल स्ट्रेट है, ये बिल्कुल कार्ट्रिज केस से बाहर कुछ भी नहीं आ रहा है, तो ये होता है आपका नॉन रिम्ड। अगर यहीं पर आपकी ये थोड़ी सी इस तरह से होती है तो इसको हम बोलते हैं रिम्ड, ठीक है। तो यही जो चीज़ होती है इसी को हम बोलते हैं रिम ऑफ कार्ट्रिज। अब इसके बेस पर यानी कि ये वाला जो पार्ट है यहाँ पर कुछ स्टैम्प होता है तो उसको हम बोल देते हैं हेड स्टैम्प। कैनलेउस जो होता है ये आपके बुलेट के पास में कुछ इस जगह पे, मतलब ये मैं आपको क्लियर उतना बता नहीं पा रही हूँ, और इस जगह पे एक लाइनिंग बनी हुई होती है तो वो आपका कहलाता है कैनलेयोर, ठीक है। अब यहाँ पर अगर बात करें हेड स्टैम्प की तो हेड स्टैम्प क्या है, एक तरह का मार्क होता है या फिर सीरीज ऑफ मार्क होता है जो कि बेस पर, कार्ट्रिज केस के बेस पर इम्प्रेस होता है और ये टिपिकली कंटेन करता है कुछ इन्फॉर्मेशन, और वो इन्फॉर्मेशन होती है कि इसको किसने बनाया है, यानी कि इसके मैन्युफैक्चरर कौन है, उसके लिए कुछ इसका नाम, कुछ सिंबल या इस तरह की इन्फॉर्मेशन उस पर डिपिक्ट करी जाती है। कई बार डेट और लोकेशन ऑफ प्रोडक्शन ये भी उस पर इम्प्रिंट होता है, तो ये काफ़ी important हो जाता है फोरेंसिक पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इससे हम काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन डिराइव कर सकते हैं और काफ़ी हद तक जो भी क्रिमिनल है, जिसने भी क्राइम किया है, उसको हम फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपके सामने अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, और अगर हम क्वेश्चन पेपर के अकॉर्डिंग बात करें तो ये फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन है, जहाँ पर पूछा गया है handgun and rifle barrels are rifled because. तो जो हैंडगन्स होती हैं और जो राइफल बैरल्स होती हैं वो राइफल्ड होती हैं, यानी कि उसके अंदर लैंड्स एंड ग्रूव्स अवेलेबल होते हैं। राइफलिंग का मतलब होता है जो आपकी फायर आर्म है उसकी बैरल के अंदर लैंड्स एंड ग्रूव यानी कि कुछ रेज्ड और डिप्रेस्ड पोर्शन अवेलेबल होना। तो ये क्यों अवेलेबल होता है? ऑप्शन है आपके सामने, ये स्टॉप करता है बुलेट को फ्रॉम गेटिंग फायर्ड, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये जो है इंक्रीज करता है एक्यूरेसी ऑफ शूटिंग, तो ये बिल्कुल सही बात है। और ये wobbling in flight, wobbling increase करता है, तो ये भी नहीं होता है। वॉबलिंग का मतलब होता है अपनी जो उसका पाथ है वहाँ से डेविएट कर जाना और कुछ अलग तरह से रोटेशन करना। वॉबलिंग को बाकी डिटेल में हमने प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस भी किया हुआ है, Forensic Ballistics की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ये जो है जो राइफलिंग होती है वो शूटिंग की एक्यूरेसी को इंक्रीज करता है।
अब यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50 और इसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर 10, first fully automatic machine gun was created by. तो जो पहली ऑटोमेटिक मशीन गन है उसको किसने क्रिएट किया था? तो उसको क्रिएट किया था हिरम मैक्सिम ने। हिरम मैक्सिम जो है इन्होंने पहली फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन गन को क्रिएट किया था नाइनटी, अ, 1884 में। 1884 में इन्होंने इसको, अ, बनाया था। मैक्सिम गन एक तरह का रिकॉइल ऑपरेटेड मशीन गन होती है एंड, अ, इनका पूरा नाम है हिरम स्टीवेंस मैक्सिम एंड ये first fully automatic machine gun है जहाँ पर आपको सिर्फ ट्रिगर को पुल करे रहना है, बाकी सारा काम ऑटोमेटिकली अपने आप होता रहेगा। ठीक है, तो ये हो गया आपके पूरे 50 questions क्वेश्चन पेपर के। बाकी के questions को भी हम जल्दी ही कवर कर लेंगे। अभी यहाँ पर इस video को करते हैं एंड। बाकी जितने भी पीडीएफ्स हैं वो आपको मेरे टेलीग्राम पर मिल जाती हैं। बहुत सारे questions हैं जो कि हमारी WEBSITE पर भी अवेलेबल हैं, तो WEBSITE पर विजिट ज़रूर से कर लीजिएगा एक बार। ठीक है, और ये video पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक भी ये video पहुँच सके। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.